मटर मलाई मेथी बनाने के लिए एक कड़ाई में पानी लेंगे और सभी खड़े मसाले डाल कर प्यास, अदरक लसन हरी मिर्च और काजू डाल के ब्लांच होने देंगे दो से तीन मीनट ब्लांच होने के बाद सबी सामगरी को बाहर निकाल देंगे और खड़े मसाले को अलग कर देंगे प्यास और बाकी सारी सामगरी को हम ब्लेंड कर देंगे अब उसी पानी में हमने मटर डालने हैं और साथ ही डालनी है मेथी इन्हें भी 2-3 मिनट के लिए हम ब्लांच होने देंगे ब्लांच करना इसलिए जरूरी है ताकि मटर भी नरम हो जाए और मेथी का कड़वापन भी दूर हो जाए जब ये ब्लांच हो जाए तब इन सब को भी बहार निकाल लीजिए अब एक कड़ाई में लेंगे बटर, घी और उसमें डालेंगे जीरा फिर वही प्यास की पेस्ट जो हमने पहले बनाई थी वो डाल कर इसे लगातार भूनते रहेंगे दो से तीन मिनिट भूनने के बाद आप देखोगे इसका कलर भी चेंज हो गया है और इसने कड़ाई को भी छोड़ना शुरू कर दिया है अब हम डालेंगे मसाले जैसे की काली मिर्च पाउडर, घरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी चीनी इस समय हम नमा कैट नहीं करेंगे इनको भी मिलाएंगे जब अच्छे से भून जाए तब हम बजारी क्रीम या फिर दूद से उत्री हुई मलाई को डाल कर लगातार हिलाते रहेंगे लगातार हिलाना इसलिए जरूरी है तांकि मलाई फट ना जाए देखिए ये कुछ ऐसे दिखेगी थोड़ा सा पानी डाल के आप कंसिस्टेंसी को ठीक कर सकते है जब ये अच्छे से उबल जाए तब ब्लांच की हुई मतर और मेथी को डाल कर थोड़ा सा नमक आड़ कर देंगे स्वाधानुसार अच्छे से हिलाएंगे और ढग कर दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे देखिए अच्छे से बॉयल हो गई है ओ वाव किता सुन्दर कलर आया है लग रही है ना ये भी रेस्टोरेंट स्टाइल मतर मलाई में थी आप भी घर पर बनाए और खाईए और खिलाईए आप इसे किसी भी रोटी या पर आंठे के साथ इंजॉय कर सकते हैं सब्सक्राइब करना मत भूलेगा टड़ा